ऐसा कोई भी कंपोनेंट जो एक पॉजिटिव सिरे से लगा हो, दूसरा सिरा उसका नेगेटिव से लगा हो, उसको हम पैरेलल डायरेक्शन में बोलते हैं कि चाइनीज हैंडसेट में कैसे डिटेक्शन लेता है, कौन से पिन से डिटेक्शन होता है। अगर आपका फ़ोन में डिटेक्शन की प्रॉब्लम है तो भी मोबाइल आपका डेड हो जाएगा, या फिर कई बार ऑन ऑफ स्विच दबाते हैं तो उसमें बैटरी लो हमेशा बताते रहता है। अब यहाँ पे इस कॉइल को मुझे ढूंढना है तो मैं कैसे ढूंढूंगा, तो इस कोड को मैं यहाँ से कॉपी करूँगा और लेआउट पे जा कर के इसको पेस्ट कर दूंगा। यानी कि माइक्रो हेनरी का कॉइल लगा हुआ है। आपको कभी भी ये कॉइल अगर चेंज करना हो तो दोस्तों आपको सेम वर्जन का कॉइल ही लगाना पड़ेगा, 4.7 UH। हेलो दोस्तों, AK इन्फो का यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत है। दोस्तों आज का जो वीडियो रहने वाला है वो है डायग्राम के ऊपर कि आपको डायग्राम कैसे ऑपरेट करना है, कैसे चलाना है। दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आप टेक्नीशियन बनना चाहते हैं, अगर आप रिपेयरिंग सीखना चाहते हैं, आप फ्रेशर हैं या एक्सपीरियंस है ये मैटर नहीं रखता है। आप अगर टेक्नीशियन बनना चाहते हैं ये मैटर रखता है। और आप जैसे ही रिपेयरिंग करते हैं, रिपेयरिंग सीखते हैं, जितना कहीं पे भी आप चाहे दुकान खोलिए, किसी भी एरिया में दुकान खोलिए, चाहे वो आप जॉब कीजिए, आपको एक चीज़ तो सबसे मुद्दे वाली चीज़ है वो है डायग्राम, कि आपको डायग्राम कैसे रीड करना है। देखिए आपको बहुत से चीज़ ऐसे होते हैं, आप डायरेक्ट हैंड स्किल से आप आईसी का बारे में सीख सकते हैं, कैसे आईसी रिवॉल्व होता है, कैसे फिक्स होता है। आप डबल टेकर कर सकते हैं, आप उसका ब्लैक पेस्टेड कर सकते हैं, वाइट पेस्ट कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर बात करूं फॉल्ट फाइंडिंग का, तो फॉल्ट फाइंडिंग में आपको सबसे ज़्यादा जो मदद करेगा वो करेगा डायग्राम। डायग्राम में दोस्तों बहुत चीज़, इसमें बहुत चीज़ छोटी-छोटी बातें होते हैं जो ध्यान में रखना ज़रूरी पड़ता है, कि जैसे उसका सिंबल, वैल्यू, जैसे कैपेसिटर हो गया, आईसी हो गया, ढेर सारे कंपोनेंट होते हैं मोबाइल में, बैंड हो गया, उसका नेटवर्क आईसी हो गया, सीपीयू हो गया, eMMC हो गया। तो दोस्तों ये सब का नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप नॉलेज के साथ रिपेयरिंग करेंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगा, काफ़ी ज़्यादा आपको सुविधा मिलेगा रिपेयरिंग करने में। क्या होता है दोस्तों, अगर आप आज के डेट में रिपेयरिंग सीखते हैं, अगर आप डायग्राम पे नहीं सीखते हैं, डायग्राम आपको नहीं आता है रीड करना, छोटे-छोटे उसके जो नुस्खे होते हैं वो उसको नहीं पता है, तो आपको कल दिन होकर के आपको प्रॉब्लम हो जाएगा रिपेयरिंग करने में। दोस्तों ये जो मैं आपको वीडियो देने वाला हूँ, वीडियो आप देखेंगे तो इसमें आपको काफ़ी चीज़ आपको मदद इसमें मिलेगा कि कैसे डायग्राम को हम ऑपरेट करते हैं, कैसे उस हम देखते हैं कौन-कौन सा सेक्शन क्या होता है। बहुत से लोगों को ऐसा लगता है कि जैसे उनका डायग्राम सीखना बहुत ही मुश्किल काम है, वो सोचते हैं कि नहीं डायग्राम उनको समझ में नहीं आएगा। तो दोस्तों मैं ये डायग्राम एक्सप्लेन करने वाला हूँ। दोस्तों ये वीडियो से आपको काफ़ी चीज़ सीखने को मिलेगा। तो चलिए दोस्तों हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों ये देखिए डायग्राम है, सैमसंग का ए फिफ्टी का डायग्राम है।
इसमें देखेंगे यहाँ पे अगर अगर आप डायग्राम लिए हुए हैं, बहुत से लोग डायग्राम परचेस कर रखे हैं पर उनको ऑपरेट करना नहीं आता है। बहुत से लोग डायग्राम खरीदने में थोड़ा कंफ्यूज हो रहे हैं कौन सा डायग्राम लेना चाहिए। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, यहाँ से फर्स्ट सेकंड थर्ड नीचे से ये जो है आपकी काम का नहीं है, तो इसमें लैपटॉप पीसी मॉनिटर के लिए है। ऊपर से जो जाएंगे सेमेटिक हो गया, बीटमैप हो गया, उसके बाद hardware solution हो गया। तो इसका नॉलेज आपके पास बहुत अच्छे तरीके से होना चाहिए। जैसे कि देखिए मैं एक मॉडल लिया हूँ सैमसंग ए फिफ्टी का, तो अभी मैं इस मॉडल के अंदर मैं आपको पीसीबी बोर्ड दिखा देता हूँ। यहाँ सब जाएंगे hardware solution के अंदर, यहाँ देखेंगे ढेर सारे कंपनी का नाम है। दोस्तों अगर आप रिपेयरिंग करते हैं और डायग्राम के साथ रिपेयरिंग करते हैं तो आपको काफ़ी कुछ समझ में आएगा, जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगा रिपेयरिंग करने में। बहुत ही कम समय में सोल्यूशन निकालेंगे और कॉन्फिडेंट होकर सोल्यूशन निकालेंगे और आप उस रिपेयरिंग का गारंटी भी दे सकते हैं। जैसे देखिए ये है सैमसंग का ए फिफ्टी का बोर्ड है। अभी यहाँ पे देखेंगे इसमें दो पार्ट में बांटा गया है, एक तो इधर वाले साइड हो गया, एक दूसरी वाली साइड हो गया, बैक साइड हो गया। अब इसमें देखेंगे मदरबोर्ड में तो आपको एक तो सबसे पहली बात इसमें आईसी ढेर सारे लगे हुए हैं। आपको कभी भी फ़ोन रिपेयरिंग करते हैं तो आपको ये सब आईसी के बारे में नॉलेज होना चाहिए कि ये कौन सी आईसी है, क्या काम करता है, ये कौन सी आईसी है, ये कौन सी आईसी है, ये कौन सी आईसी है, इतने सारे जो कंपोनेंट लगे हुए हैं इसकी वैल्यू क्या है। क्योंकि दोस्तों बगैर इस आईसी का, बगैर इस कंपोनेंट का मोबाइल बेकार है, चलेगा नहीं वो, और इसी में से कोई एक कंपोनेंट ख़राब होगा तो आपको ये परेशानी होगा। लेकिन आपको अगर डायग्राम का नॉलेज है तो आप बहुत ही जल्दी इस बोर्ड को फाइंड कर लेंगे, इस लाइन को फाइंड कर लेंगे। बहुत से जो फ्रेशर बंदे होते हैं जो मोबाइल लाइन से नहीं है या फिर मोबाइल लाइन से हैं पर वो इतना डीप में रिपेयरिंग नहीं करते हैं, उनको ये बहुत ज़्यादा क्वेश्चन होता है कि वो कैसे आखिर इतना बड़ा मदरबोर्ड को वो सीख पाएगा, कैसे उसको समझ में आएगा कि डायग्राम कैसे रीड कर पाएगा। तो दोस्तों वो सब के लिए बहुत ही अच्छी वीडियो है, आप इस वीडियो को ज़रूर देखिए, आपको काफ़ी चीज़ इसमें समझ में आएगा। दोस्तों अगर आपको डीप में रिपेयरिंग सीखना है, इस डायग्राम का डीप में नॉलेज चाहिए, आपको पूरा कोडिंग के साथ चाहिए, तो आप हमारे इंस्टीट्यूट में संपर्क कर सकते हैं। आप नीचे दिए गए नंबर पे कॉल भी कर सकते हैं और आप अच्छी तरीके से जो डायग्राम बेस पे रिपेयरिंग है, नॉलेज से भरपूर जो रिपेयरिंग है, वो आप मेरे से सीख सकते हैं। जैसे देखिए इसमें ढेर सारे कंपोनेंट हैं, मैं आपको बारी बारी से लेकर के इसमें कुछ कंपोनेंट मैं कवर कराऊंगा। देखिए दोस्तों पूरा पूरा मदरबोर्ड का कंप्लीट कराना एक वीडियो में संभव नहीं है। आप कोई और सेक्शन का भी, मैं अभी एक सेक्शन आपको एक्सप्लेन करूंगा। अगर आपको किसी और सेक्शन पे वीडियो चाहिए तो नीचे कमेंट भी कर सकते हैं, मैं उस सेक्शन पे भी वीडियो बना करके आपको दिखाऊंगा।
तो यहाँ पे देखिए जो इतने सारे, सबसे पहले हम बात करते हैं सब कंपोनेंट का। आप जो ये छोटे-छोटे देख रहे हैं, ये हो गया कैपेसिटर होता है। ये हमको कैसे पता चलेगा कि ये कैपेसिटर है, इसका क्या वैल्यू है? अगर ये ख़राब हो जाता है तो आप इसमें, ऐसा नहीं कि आपके पास सेम बोर्ड ही होना चाहिए, आप किसी स्क्रैप बोर्ड से भी ये जगह पे आप कंपोनेंट लगा सकते हैं। तो इसके लिए जो है आपको एक इसका लेआउट आता है, कहाँ से निकलेगा मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ से जाएंगे, ये हम hardware solution को बंद कर दिया हमने। यहाँ से जाएंगे तो यहाँ पे देखेंगे थर्ड नंबर पे सेमेटिक लिखा हुआ, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ से हम सैमसंग में जाएंगे। आपके पास जो भी व्हाटएवर मॉडल हो आप उस मॉडल को ले सकते हैं। M I, Oppo, Vivo, Realme, काफ़ी सारे मॉडल है इसके अंदर डला हुआ है। तो मैं यहाँ से गया हूँ, ए सीरीज का लिया हूँ, ए फिफ्टी लिया हूँ। यहाँ से ए पाँच सौ पाँच हम देखेंगे, देखें ये एक सौ पाँच है, पाँच सौ पाँच है ये। तो यहाँ से हम लेआउट खोलेंगे और इसकी सेमेटिक खोलेंगे। तो दोस्तों लेआउट और सेमेटिक में मैं बता दूं, लेआउट उसको बोलते हैं कि जैसे कि आपका मदरबोर्ड है, ये देखेंगे ये पूरा मदरबोर्ड का पूरा एक हिस्सा है। इसमें देखेंगे ये एक फ्रंट से दिखाया गया है, एक इसका बैक साइड से दिखाया गया है। तो इसमें डबल दे दिया है। तो इसमें हर एक चीज़ का एक कोड नंबर इसमें दिया हुआ है। जैसे कि आपका चार्जिंग जैक है, बी टू बी कनेक्टर है, बैटरी कनेक्टर है, इसमें कैपेसिटर है, कॉइल है, आईसी है, बहुत सारे इसमें बूस्ट कॉइल, बक कॉइल लगे हुए हैं, इसमें नेटवर्क सेक्शन है। ये हर एक सेक्शन का एक पार्ट नंबर आपको दिया गया है। वो पार्ट नंबर के बारे में आप यहाँ से, जैसे कि मान लीजिए कि ये कैपेसिटर है, जैसे मान लेते हैं, इसमें देखेंगे सी से जो डिनोट किया हुआ है, जैसे सी फाइव वन फोर टू लिखा हुआ है, यानी कि स्टार्टिंग में जो सी आया यानी कि एक कैपेसिटर का डिनोटिंग लेटर होता है। तो आपको अगर पता करना है तो इस पर ऐसे डबल क्लिक करेंगे, ऑटोमेटिक ये कॉपी हो जाएगा। आपके पास यदि BORNEO है तो, नहीं तो अगर नहीं है तो आप डायरेक्ट उसको कॉपी कर सकते हैं। और इसमें दूसरा वाला जो ऑप्शन हमने सेमेटिक खोला था, उसमें आप देखोगे इतने सारे डायग्राम दिए हुए हैं। देखिए पूरा मोबाइल जब बनता है उससे पहले ये डायग्राम रेडी होता है। तो आपको इसमें से वो कैपेसिटर कहाँ लगा हुआ है ये ढूंढना है आपको। पहली बार तो आप देखेंगे आपको ऐसा लगेगा कि इतना सेक्शन हम कैसे पढ़ पढ़ सकते हैं, भला इतना चीज़ कैसे दिमाग में रह पाएगा। दोस्तों जब हमारे पास आएंगे तो मैं आपको क्या करता हूँ, डे बाय डे आपको एक एक सेक्शन एक्सप्लेन करता हूँ, एक एक सेक्शन में कैसे काम करता है, उसकी इनपुटेड इनपुट वोल्टेज क्या होता है, उसकी आउटपुट वोल्टेज क्या होता है, वो आईसी कैसे काम करता है, कि जैसे उसका प्रोटोकॉल क्या होता है, कौन सी प्रोटोकॉल से काम होता है, सीपीयू कैसे काम करता है, सीपीयू पावर आईसी से कैसे काम करता है, चार्जिंग आईसी को कंट्रोल कौन करता है। जब पुराने वाले हैंडसेट में जो आता था उसमें मॉसफेट बेस का चार्जिंग आईसी आता था, तो अभी के चार्जिंग आईसी में काफ़ी ज़्यादा चेंजेस आ चुके हैं। तो ये सब चीज़ कैसे काम होता है मदरबोर्ड के ऊपर, मैं आपको बाय डिटेल में यहाँ पे समझाता हूँ।
अब देखिए इतने सारे जो डायग्राम है, मुझे वो कैपेसिटर ढूंढना है तो मैं कैसे ढूंढूंगा? इसमें तो पॉसिबल नहीं है कि आप एक एक करके पढ़ेंगे, एक एक करके जानेंगे। तो यहाँ देखेंगे सबसे ऊपर यहाँ पे सर्च का ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पे एक सर्च का ऑप्शन दिया गया है। मैं इस सर्च के ऑप्शन पे यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा और इसको यहाँ से नेक्स्ट फाइंड पे क्लिक कर दूंगा। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे एक कैपेसिटर दिया हुआ है, हमें इसी कैपेसिटर को हम चेक कर रहे थे और ये कैपेसिटर देख सकते हैं पैरेलल डायरेक्शन में लगा हुआ है। दोस्तों पैरेलल क्या होता है, सीरीज क्या होता है, इसके ऊपर भी काफ़ी टेक्नीशियन को परेशानी होता है कि सर पैरेलल क्या होता है, सीरीज क्या होता है। दोस्तों मैं आपको बता दूं, ऐसा कोई भी कंपोनेंट जो एक पॉजिटिव सिरे से लगा हो, दूसरा सिरा उसका नेगेटिव से लगा हो, उसको हम पैरेलल डायरेक्शन में बोलते हैं। और वही कंपोनेंट अगर दोनों ही सिरा उसका पॉजिटिव लाइन पे ही हो तो उसको हम सीरीज बोलते हैं। तो अभी आप देख सकते हो कि ये लाइन जो है, इस लाइन पे यहाँ पे UFS का 2.9 वोल्ट बनेगा। अब दोस्तों UFS क्या होता है मैं बता दूं, ये eMMC होता है, एक तरह के eMMC का अपग्रेड वर्जन आता है। आपको मैं पूरा कोर्स में बताऊंगा कि UFS कैसे काम करता है, eMMC कैसे काम करता है, प्रोग्रामिंग कैसे होता है, उसका बेड हेल्थ कैसे निकाल सकते हैं। बहुत सारे प्रॉब्लम आप उसमें लाइव देख सकते हैं हमारे पास आकर के। तो दोस्तों अब हम अगला चीज़ को, जैसे कि मान लीजिए ये वाला एक जैक है, जैसे कि बी टू बी कनेक्टर होता है, आपको पता है आजकल के हैंडसेट में जो चार्जिंग जैक होता है नीचे वाले सब बोर्ड में लगा होता है, तो वहाँ से जो भी सप्लाई पहले यहाँ पर आएगा तो ये बी टू बी कनेक्टर पे आएगा। तो जैसे मान लीजिए एक ये कनेक्टर है, यहाँ पे मैं इसमें कितने पिन हैं, कौन कितने पिन ग्राउंड है, कितने पिन एन सी है, ये मुझे जानना हो तो मैं यहाँ से इस पार्ट को कॉपी करूँगा और इसके सेमेटिक में जाऊँगा और यहाँ से जाने के बाद इसको पेस्ट कर दूंगा। देख सकते हैं इसमें माइक का, सब माइक का, चार्जिंग का, इसको दोस्तों हम बी टू बी कनेक्टर भी बोलते हैं, जो कि चार्जिंग का पत्ता इससे जुड़ता है। तो इस जैक में देख सकते हैं टोटल कितने पिन हैं, तो यहाँ पे आपको देख सकते हैं यहाँ पे जो टोटल पिन है 68 पिन इसमें दिया गया है और इसमें से जो भी पिन का काम है यहाँ पे दर्शाया गया है। तो दोस्तों आपको पूरा डिटेल में आपको यहाँ बता देगा कि कौन से पिन एनसी है, कौन सी ग्राउंड है। दोस्तों इसके लिए आपको एक डीप नॉलेज की ज़रूरत है। अगर आप रिपेयरिंग क्षेत्र में आना चाहते हैं, रिपेयरिंग करना चाहते हैं, आपको पता होना चाहिए एक पत्ता अगर ख़राब है आपका बोर्ड का तो क्या-क्या दिक्कत आएगा। तो अगर आप डायग्राम बेसिस पे सीखते हैं तो आपको ये चीज़ नॉलेज बहुत ही ज़्यादा आपके अंदर बढ़ जाएगा, जिससे कि आप कम समय में अच्छा रिपेयरिंग कर सकते हैं। जैसे कि मान लो मुझे इसमें चार्जिंग का ट्रैक ढूंढना हो कि मैं चार्जिंग का ट्रैक ढूंढूंगा कि चार्जिंग कैसे मुझे जानना है, तो इसके लिए एक भी कोडिंग आता है सेमेटिक में। तो जैसे कि यहाँ पे देखो लिखा हुआ है बी बस 5.0 वोल्ट।
दोस्तों वीवस के नाम से, अब वी चार्ज के नाम से ये चार्जिंग का ट्रैक आता है। ऐसे ही हर एक लाइन का कोडिंग होता है, हर एक लाइन का आपको कोडिंग होता है, ये कौन सी लाइन है, कौन सा इनपुट होता है, कौन सी आउटपुट होता है। मैं आपको पूरा डिटेल में यहाँ पे एक्सप्लेन करूँगा, पूरा सेमेटिक। तो दोस्तों आप अगर हमसे ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो ज़रूर जुड़िए हमारे से। देखो जैसे कि मैं ये इस पर डबल क्लिक करूँगा और इसको मुझे कहीं पे भी कॉपी पेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, मुझे यहाँ सिर्फ नेक्स्ट बटन करना है। अभी देखेंगे कि यही वाला वोल्टेज जो है वो यहाँ पे इनपुट हो रहा है। यहाँ पे एक डाइबोर्ड लगा हुआ है दोस्तों। ये डाइबोर्ड जो होता है मोस्टली आपको चार्जिंग सेक्शन में ज़रूर मिलेगा, हंड्रेड परसेंट मिलेगा डाइबोर्ड। कई बार ये डाइबोर्ड जो है सब बोर्ड में भी होता है, तो आप ध्यान रख लीजिएगा कई बार आपको सब बोर्ड में मिलेगा, कई बार मेन बोर्ड में मिलेगा, लेकिन होगा ज़रूर। तो ये वाला डाइबोर्ड, अगर ये डाइबोर्ड ख़राब हो जाता है तो आपके पास प्रॉब्लम क्या आएगा, जैसे ही आप चार्जिंग लगाएंगे तो चार्जर का लाइट बंद हो जाता है, ऐसा प्रॉब्लम आपको देखने को मिलेगा। तो कई बार दोस्तों ऐसा नहीं है कि हर बार ये चार्जिंग लगाएंगे तो बंद ही होगा, कई बार ये इसमें क्या होता है कि फेक चार्जिंग का भी प्रॉब्लम आ जाता है इसके वजह से। यानी कि एक एक कंपोनेंट के आपके पास नॉलेज होना चाहिए किस कंपोनेंट से क्या प्रॉब्लम आता है। दोस्तों आजकल के डेट में अगर आप रिपेयरिंग करते हैं आपको हर एक नॉलेज, हर एक कंपोनेंट की नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। अभी आप देखेंगे कि यहाँ पे एक लाइन सीधा जा कर के एक आईसी में इनपुट हुआ है, इसमें B three, C two, C three, उसके बाद आउटपुट हो रहा है A two, A three, A B two. ये आईसी से इसका आउटपुट होगा इस बॉल से। दोस्तों ये एक O V P I C होता है, लेकिन ये O V P I C बाकी के O V P I C से थोड़ा एडवांस होता है, क्योंकि इसमें काफ़ी सारे खूबी होते हैं। जैसे कि आपका मोबाइल में आजकल देखते होंगे फास्ट चार्जिंग चल रहा है, तो ये ऐसा नहीं कि सिर्फ पाँच वोल्ट आएगा उससे ज़्यादा आएगा तो ये उड़ जाएगा। ये पाँच वोल्ट से आठ वोल्ट तक का ये खुद चेंजेस कर लेता है, ये जो O V P I C है। बाकी का O V P I C होता है उसमें आप पाँच वोल्ट की जगह छः वोल्ट जिस दिन आएगा वो उड़ जाएगा, सात वोल्ट आएगा उड़ जाएगा, लेकिन ये आई सी आठ वोल्ट तक नहीं उड़ेगा, पाँच वोल्ट से आठ वोल्ट के बीच। यहाँ पे अगर मुझे इस आईसी को बाईपास करना पड़े तो मैं तो या तो B three, C two, C three या फिर ए टू, ए थ्री या बी टू, ये तीनों में से किसी एक पिन से जंपर लेकर के इस तीनों में से किसी भी एक पिन के आप अगर शॉर्ट कर देंगे तो ये O V P I C bypass हो जाएगा, इसकी हंड्रेड परसेंट गारंटी है। लेकिन दोस्तों मैं आपको सजेशन दूंगा कि आप इसको एक जंपर से बाईपास मत कीजिए, कम से कम यहाँ पे जो है एक ओम से बीस ओम तक का रजिस्टर ज़रूर लगा दें, ताकि ये O V P I C वैसे ही काम करता रहे जैसे कि जिसके लिए O B, O V P I C बनाया गया है। अगर ये आप रजिस्टर लगाते हैं तो दोस्तों यकीन मानिए कि इसमें आपको नेक्स्ट कभी भी यदि फॉल्ट आता है तो ये आपको काफ़ी ज़्यादा मदद करेगा।
आप देखोगे यहाँ से ये आईसी निकल करके, यहाँ से आईसी से वोल्टेज निकल करके ये पाँच वोल्ट, आप कह रहा है यहाँ से आगे तो आपको ट्रैक दिखाई नहीं दे रहा है, तो यहाँ से आगे ट्रैक आपको चेक करने के लिए इस कोड को आपको क्लिक करना पड़ेगा और यहाँ से करेंगे इसको नेक्स्ट फाइंड। देखिए एक ये आईसी में दोस्तों, वो जो मैंने आपको पहले दिखा ओबीपी आईसी था, वो चार्जिंग आईसी नहीं था। चार्जिंग आईसी आपका ये वाला है। देखिए ये जो है ओबीपी से आता हुआ देखेंगे यहाँ पे एक कॉइल लगा हुआ है। दोस्तों अगर ये कॉइल यहाँ से टूट जाए, अगर ये कॉइल यहाँ से टूट जाए तो जाहिर सी बात है आपका मेन बोर्ड चेंज करके देख लिया, पत्ता चेंज करके देख लिया, और लेकिन आपका यहाँ तो कॉइल में प्रॉब्लम है, तो इसके वजह से बहुत से टेक्नीशियन सेमेटिक लेवल का जानकारी नहीं होने के कारण वो सीधा चार्जिंग आईसी चेंज करता है, उसके बाद पत्ता चेंज करता है, चार्जिंग जैक चेंज कर देगा, सब बोर्ड चेंज कर देगा। उसको एक तरह की क्या चेकिंग होना चाहिए, क्या जीआर आता है, क्या वोल्टेज आता है, ये नहीं पता होने के कारण वो तुक्के बस रिपेयरिंग करता है। तो दोस्तों तुक्के से रिपेयरिंग नहीं होता है, रिपेयरिंग हमेशा नॉलेज से होता है, ये बात ध्यान रखिए। तो अगर ये कॉइल मुझे ढूंढना पड़े कि ये कॉइल कहाँ है, तो मैं क्या करूँगा, इस पार्ट नंबर को यहाँ से, इस पार्ट नंबर को मैं कॉपी कर लूँगा और यहाँ से जा कर के मैं लेआउट पे जाऊँगा और लेआउट में यहाँ पे सर्च बार में जा कर के इसको पेस्ट कर दूँगा और यहाँ से करूँगा नेक्स्ट। तो आप देख सकते हो ये जो है एक आईसी है, ये चार्जिंग आईसी है। इसके बिल्कुल कॉर्नर पे देखेंगे ये कॉइल लगा हुआ है। अगर मैं इसको बोर्ड पे देखूं, बोर्ड पे देखूं तो ये वाला जो है, हम इस वाली कॉइल की बात कर रहे हैं, यानी कि यहाँ पे मिलेगा। दोस्तों मैं आपको hardware solution भी एक्सप्लेन करके अभी दिखाऊंगा कि उसमें हम कैसे कैसे प्रॉब्लम को फाइंड कर सकते हैं। तो हमने देखो इसमें हम कॉइल ढूंढ लिया, यहाँ पे लगा हुआ है। दोस्तों अगर ये कॉइल टूट गया या कोई शील्ड तोड़ने में ये कॉइल को तोड़ देता है या वाटर डैमेज हुआ है, कॉइल सड़ गया, इसका प्रिंट सड़ जाता है, तो आपको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम देखने को मिलेगा। तो अब हम यहाँ पे देखते हैं, देखिए यहाँ पे हमको मिला था, इससे पहले डायबोर्ड मिला था, O B P I C मिला था। दोस्तों ये सारे आईसी जो है आपको यहीं पे देखने को मिलेगा, जो कि मैं मदरबोर्ड पे अभी आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों जैसे ही ये आईसी देख सकते हैं, इस आईसी में वोल्टेज इनपुट हो रहा है, यहाँ पे दो कैपेसिटर लगे हुए हैं, वो एक साइड से ग्राउंड से कनेक्टेड है। तो ये वाला सप्लाई जो है इस आईसी में आया और यहाँ पे देखेंगे कि जब ये इस आईसी में इनपुट हुआ तो ये आउटपुट के लिए भी एक कोड होता है दोस्तों। ऐसे नहीं कि आप इनपुट चेक किए उसके बाद आउटपुट आपको कॉन्फिडेंट होना चाहिए कि कौन से कंपोनेंट पे आउटपुट निकलेगा। ये मालूम नहीं होने के कारण बहुत से टेक्नीशियन अंदाजे वर्ष उसको आईसी के आसपास मल्टीमीटर लेकर के चेक करते हैं कि किस कंपोनेंट पे वो आउटपुट निकल रहा है, किससे इनपुट जा रहा है, ये आपको हंड्रेड परसेंट मालूम नहीं होता है।
दोस्तों सेमेटिक लेवल से सीखने का यही मकसद होता है कि आप 100% जानकारी के साथ रिपेयरिंग करेंगे कि किस कंपोनेंट से वो इनपुट होगा, किस कंपोनेंट पे आउटपुट होगा, उसका जीआर क्या आएगा, अगर आईसी एम्पियर प्रोड्यूस नहीं कर रहा है तो क्या जीआर आएगा, कैसे आप चेकिंग करेंगे उस प्रॉब्लम को। तो दोस्तों अगर आपको डिटेल में सीखना हो तो हमसे ज़रूर संपर्क कीजिएगा, मैं आपको सेमेटिक में काफ़ी ज़्यादा डिटेल में सिखाऊंगा। और हैंड स्किल, रही बात हैंड स्किल का, तो हैंड स्किल में मैं आपको इतना ज़्यादा हेल्प कर दूंगा कि आप कभी भी रिपेयरिंग में फंसेंगे नहीं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जब ये इस आईसी में आया तो सैमसंग में जो आउटपुट होता है वो एलएक्स के नाम से होता है, यानी कि सेमेटिक्स में जो कोड होगा एलएक्स होगा, और बाकी के चाइनीज़ सेट में V S W, V S W होता है, वोल्टेज स्विचिंग होता है, एस डब्ल्यू होता है। तो इस नाम से आपको आउटपुट वाले पिन नज़र आएगा। तो यहाँ पे हम देखते हैं आईसी के इस चारों साइड से ऐसे नाम पढ़िए, कहीं पे अगर मुझे एलएक्स नज़र आ जाए, एलएक्स तो यानी कि वो आउटपुट पिन होगा। यहाँ पे देख सकते हैं एलएक्स लिखा हुआ है, H three, J two, J three, K two, K three, L X के नाम से लिखा हुआ है, यानी कि आउटपुट वाला जो पिन होगा वो यही वाला है, यानी कि इसी बोल से आईसी से आउटपुट होगा करंट जो कि चार्जिंग का होगा। अब ये वोल्टेज जो दोस्तों जब निकलेगा तो ध्यान रख लेना, यहाँ पे एक कॉइल आपको 100% मिलेगा। ये बात का आप देख लीजिए कि यहाँ पे कॉइल जो मिलेगा वो एल फाइव जीरो वन टू के नाम से मिलेगा, और ये कॉइल कंपलसरी आपको देखने को मिलेगा। आजकल के जितने भी फ्लेक्सी हैंडसेट वगैरह आ रहे हैं, जितने भी आपको महंगे हैंडसेट आ रहे हैं, ये सब में आपको कॉइल यहाँ पे देखने को ज़रूर मिलेगा। अब यहाँ पे इस कॉइल को मुझे ढूंढना है तो मैं कैसे ढूंढूंगा, तो इस कोड को मैं यहाँ से कॉपी करूँगा और लेआउट पे जा कर के इसको पेस्ट कर दूंगा। देख लीजिए यहाँ पे एक कॉइल लगा हुआ है बोर्ड के निचले हिस्से में। अगर मैं आपको फ़ोटो दिखाऊं तो वो यहाँ पे लगा हुआ है, देख सकते हो यहाँ पे लगा हुआ है ये कॉइल। अब यहाँ से जब वोल्टेज निकलेगा, जब यहाँ से ये वोल्टेज निकलेगा तो ये वोल्टेज जो है वेट सिस्टम बनाएगा वोल्टेज, जो कि B P H, V C C main, काफ़ी सारे वोल्टेज का नाम है। मैं आपको काफ़ी सारे, जब आप आएंगे तो मैं आपको काफ़ी सारे डिटेल में आपको बताऊंगा। इस वोल्टेज को अलग-अलग मदरबोर्ड में अलग-अलग नाम से जाना जाता है, तो मैं आपको सबका कोडिंग बताऊंगा दोस्तों। एक वीडियो में पूरा क-, इसमें कन लेना कोई मुश्किल, मुश्किल बात है, तो मैं आपको कोशिश करूंगा जब आप क्लास में आएंगे तभी मैं बता दूं, या कोशिश करूंगा कि नेक्स्ट वीडियो में नहीं।
यहाँ से आपको वी सिस्टम वोल्टेज बनेगा। इसमें काफ़ी लैंग्वेज के नाम से ये मिलेगा, आपको वोल्टेज का नाम मिलता है, बी पी एच भी इसको बोला जाता है। दोस्तों अगर आपको इसको डिटेल में जानना हो तो आपको हमारा क्लास ज्वाइन करना पड़ेगा, जिसमें मैं आपको फुल डिटेल में बताऊंगा, क्योंकि एक वीडियो में पूरा कवर करना थोड़ा मुश्किल होता है। मैं जहां तक हो रहा है मैं वहां तक कवर करने का कोशिश कर रहा हूं। जो भी इसमें, चाहे वो फ्रेशर स्टूडेंट हो, चाहे वो एक्सपीरियंस स्टूडेंट हो, दोस्तों इस प्रकार से अगर वो सैमसंग ए फिफ्टी में चार्जिंग का प्रॉब्लम आता है, इनपुट आउटपुट नहीं हो पाता, इनपुट आउटपुट से यानी कि चार्जिंग नहीं, लोगो नहीं आता है, फेक चार्जिंग होता है, तो प्रॉब्लम उसको सॉल्व कर सकते हैं इस प्रॉब्लम इस हिसाब से। तो चार्जिंग से भी काफ़ी दोस्तों प्रॉब्लम आता है, जैसे चार्जिंग एरर आता है, आप देखेंगे टेम्परेचर लो टू हाई आता है, ये सब प्रॉब्लम आखिर आपको डीप में यहाँ पे सीखने को मिलेगा। और इस रिलेटिव से अगर आपके पास हैंडसेट हो तो आप हैंडसेट भी मेरे पास लेकर आ सकते हैं, जिसको आप लाइव यहाँ बना करके दिखाएंगे और आपके हाथों से मैं बनवाऊंगा। ये सबसे आपका बेनिफिट होगा। जिस सोल्यूशन के लिए आप इधर उधर भटकते थे वो सोल्यूशन मैं आपके हाथों से करवाऊंगा, तो इससे आपको काफ़ी कुछ और नॉलेज होगा, काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। दोस्तों अगर आप फ्रेशर हैं या फिर एक्सपीरियंस वाले, हमारे पास हर एक लेवल का क्लासरूम होता है, जिससे कि आप उस क्लासरूम में अलग-अलग सेटअप से पे बैठ के, अलग-अलग लेवल पे बैठ के हमारे पास आते हैं, उसमें काफ़ी कुछ आपको सीखने को मिलेगा। देखिए यहाँ से ये बी सिस्टम बनाएगा, यहाँ से पावर आईसी को, लाइट आईसी को, ग्राफिक आईसी को, नेटवर्क आईसी को, इसमें two G four G P A को, ये सब पी ए को जाता है, सप्लाई यहाँ से ही जाता है। और यहाँ से एक सप्लाई वापस एक रिटर्न होगा इस आईसी में, क्योंकि बैटरी आजकल के हैंडसेट में दोस्तों क्या हो गया है कि अगर आप चार्जर लगाओगे तो बैटरी कनेक्टर पर आपको वोल्टेज वी वेट पे बहुत से कम हैंडसेट में मिलेगा और आपको अधिकतर हैंडसेट में वी वेट पे वोल्टेज मिलेगा ही नहीं। तो दोस्तों वो यही कारण है, क्योंकि ये डायरेक्ट आपको यहाँ से नहीं मिलेगा, ये पहले आईसी में जाएगा, आईसी से यहाँ से निकल करके चार्ज आउट देख रहे हैं, चार्ज आउट, ये चार्ज आउट से इस कैपेसिटर पे निकल करके ये बैटरी कनेक्टर पे जाएगा। दोस्तों ये डायरेक्ट नहीं जाएगा बैटरी कनेक्टर पे, मैं बता रहा हूँ। किसी किसी हैंडसेट में डायरेक्ट चला जाता है, लेकिन बहुत से हैंडसेट में डायरेक्ट वोल्टेज नहीं जाता है। जैसे एम आई के बहुत से ऐसे हैंडसेट है, वीवो के ऐसे हैं, ओप्पो का ऐसे हैंडसेट है, जो ये डायरेक्ट वोल्टेज नहीं जाएगा जब तक कि ये चार्जिंग आईसी आपका बैटरी को डिटेक्ट ना कर ले कि आपने बैटरी कनेक्टर पे बैटरी को लगाया है। तो डिटेक्शन जब तक नहीं होगा चार्जिंग आईसी से आपका बैटरी, तब तक कि ये वोल्टेज बैटरी कनेक्टर पे नहीं जाएगा। तो ये इस आईसी का काम करने का तरीका होता है। दोस्तों मैं बता दूंगा आपको डिटेक्शन क्या होता है। आप जब हमारे पास आएंगे तो मैं आपको बताऊंगा कि चाइनीज हैंडसेट में कैसे डिटेक्शन लेता है, कौन से पिन से डिटेक्शन होता है। अगर आपका फ़ोन में डिटेक्शन की प्रॉब्लम है तो भी मोबाइल आपका डेड हो जाएगा, या फिर कई बार ऑन ऑफ स्विच दबाते हैं तो उसमें बैटरी लो हमेशा बताते रहता है।
तो देखिए दोस्तों, ये वाला प्रॉब्लम तो मैं आपको बता दिया हूँ कि ये वापस से आईसी में जाएगा। अगर मुझे इसमें आउटपुट अब यहाँ से निकल रहा है और ये वाला जो है इस पर मैं डबल क्लिक करता हूँ और यहाँ से करूँगा नेक्स्ट, तो ये मुझे बैटरी कनेक्टर पे लेके जाएगा। देखिए यहाँ लिखा हुआ बैटरी कनेक्टर, तो यहाँ से देखेंगे कि ये बी बेट सप्लाई जो है ये इधर से एक दो दो कैपेसिटर से, जो कैपेसिटर ये पैरेलल है, यहाँ से कैपेसिटर से होते हुए ये बी बेट दो नंबर पिन पे कनेक्ट हो जाएगा और एक नंबर पे ये कनेक्ट होगा। उसके बाद ये देख सकते हैं एस फोर, ये यहाँ से आपको बैट ग्राउंड सेंस मिलेगा। अब सेंस क्या होता है दोस्तों, इसके ऊपर भी लॉजिक है दोस्तों, क्योंकि जब आपका बैटरी चार्ज होता है, एक तो आईसी चार्जिंग आईसी एम्पियर बनाता है, उसके बाद बैटरी के अंदर भी एम्पियर होता है। तो कितना, जैसे कि मान लीजिए पाँच हज़ार एम एच का बैटरी है, चार हज़ार एम एच की बैटरी, कब उसको एक परसेंट बनाना है, कब उसको दो परसेंट शो करेगा, कब उसको चार परसेंट शो करेगा, इस प्रकार से कितना एम्पियर उस बैटरी में जाएगा तो आपका परसेंटेज बढ़ेगा, इसके कैलकुलेशन होता है। उसी को फ्यूल गेज एक सेक्शन होता है जो कि इस चीज़ को देखता है और तभी जा कर के आपके डिस्प्ले में परसेंटेज बढ़ता हुआ नज़र आता है। अगर आपको परसेंटेज से रिलेटिव दिक्कत है, जैसे कि मान लीजिए कि परसेंटेज एक जगह होल्ड हो जाता है या फिर हंड्रेड होता है, उसके बाद आप फ़ोन को रिस्टार्ट मारते हैं या फ़ोन में सिम कार्ड डालते हैं, बंद करके चालू करते हैं, तो वो हंड्रेड से घट के पचास, साठ, सत्तर ऐसे बैटरी हो जाता है तुरंत। तो दोस्तों वो फ्यूल गेज सिस्टम का दिक्कत होता है। तो आपको कभी भी ऐसा प्रॉब्लम आए तो आप फ्यूल गेज सिस्टम को चेक कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए कि ये वाला जो बैटरी, ये वाला जो है सप्लाई, ये बैटरी कनेक्टर पे आ गया। अगर मैं इसी को hardware solution के थ्रू करूँ तो कैसे करूँगा, तो यहाँ पे आप देखिए कि मैं इसकी, जैसे देखिए ये वाला जो है, अभी हमने जब पता किया था कि ये वाला जो कनेक्टर था ये बी टू बी कनेक्टर था। देखिए मैं फिर से आपको दिखा रहा हूँ, आप इस सॉकेट में गए थे, यहाँ पे देख सकते हैं ये बैटरी कनेक्टर है, ये बैटरी कनेक्टर है, इसके ठीक बाजू में देख सकते हैं ये कनेक्टर है जिसको हम बी टू बी कनेक्टर बोले थे। अब ये बी टू बी कनेक्टर कैसे है, कहाँ पे हमको मिलेगा, अगर मुझे hardware solution के अंदर देखना है, इसमें काफ़ी सारे ट्रैक बना हुआ है, तो यही वाला कनेक्टर आप जा करके hardware solution में खोलेंगे, देखेंगे ये आ गया। ये hardware solution में देखेंगे ये बैटरी कनेक्टर है, इसको ठीक बाजू में hardware solution में इसका बी टू बी कनेक्टर दिया हुआ है। तो दोस्तों यहाँ से देख सकते हो ये 66 और 65 नंबर पिन से चार्जिंग का ट्रैक जा रहा है जो प्लस का होता है। दोस्तों अगर आपको D M, D P, I D, C C one, C C two ये सब लाइन का अगर नॉलेज नहीं है दोस्तों, आपको काफ़ी ज़्यादा परेशानी होगा जो नए हैंडसेट आ रहे हैं रिपेयरिंग के लिए, चार्जिंग का फॉल्ट के लिए। दोस्तों हर एक लाइन का आपको जीआर होना चाहिए, कैसे काम करता है ये नॉलेज होना चाहिए, इसमें कितने कितने कंपोनेंट लगे होते हैं, क्या क्या वैल्यू का लगा होता है, कैसे काम करता है, ये आईसी से कैसे डिटेक्शन होता है, ये सब का नॉलेज आपके पास जब तक नहीं आएगा ना तब तक आप रिपेयरिंग में सक्सेस नहीं हो पाएंगे। तो दोस्तों अगर आपको डीप में, एकदम डीप में नॉलेज चाहिए, हैंड स्किल भी डीप में चाहिए, ऐसा नहीं कि आप हैंड स्किल उतार रहे हैं किसी भी टेम्परेचर में आईसी उतार रहे हैं उसको डैमेज कर ले रहे हैं। आपको दोस्तों एक यहाँ पे परफेक्ट नॉलेज मिलेगा जिससे आपकी आप बिना डैमेज का काम कर पाएंगे। तो देखेंगे यहाँ हम अभी बीवस लाइन चेक कर रहा था, जो चार्जिंग का प्लस लाइन होता है, जो चार्जिंग जैक से पाँच वोल्ट जाता है, उसकी लाइन की बात कर रहा हूँ। यहाँ पे देखेंगे ये रेड वाली जो लाइन है, ये वाला सप्लाई बोर्ड के दूसरे साइड देखिए यहाँ लिखा हुआ B bus I F five point zero volt. तो ये वाली लाइन को हम चेक कर रहे हैं। देखेंगे ये लाइन सबसे पहले यहाँ पे एक डायबोर्ड है, ये डायबोर्ड पर आता है। दोस्तों सैमसंग में आपको इस प्रकार के डायबोर्ड भी देखने को मिलेंगे। जब इसको आप रिमूव करेंगे तो इसमें दो पिन या तीन पिन होते हैं। तीन में से जो दो पिन होगा वो ग्राउंड होगा, एक पिन होगा इसका सप्लाई का पिन होगा। अब वहाँ से निकलने के बाद देख सकते हैं एक यहाँ पे कैपेसिटर पे आएगा और इस कैपेसिटर से निकल करके एक ये O B P I C में आएगा। मैं आपको आपको थोड़ी देर पहले आपको बता चुका हूँ कि O B P I C में आपको अगर बाईपास करना हो तो कैसे करेंगे। यहाँ देखिए एक तो इधर का आपको रेड पिन दिख रहा है, एक दूसरे साइड दिख रहा है। आप पहले वाले से दूसरे वाले को जोड़ दोगे तब भी बाईपास हो जाएगा, नहीं तो अगर आपको इसको बाईपास करना है तो क्या करना है कि चार्जर लगा लेना है। चार्जर लगाने के बाद इस आईसी को रिमूव करेंगे ओबीपी को, इसमें किसी तीन पिन पे आपको चार्जर के बराबर वोल्टेज मिलेगा। और ये आउटपुट में भी एक कैपेसिटर लगा होता है, ये कंपलसरी है। आपको क्या करना है, जो बाकी के सामने यानी ग्राउंड पिन को छोड़ करके जो सामने वाला पिन तीन होगा जो आगे कैपेसिटर से बीप दे रहा होगा उस कैपेसिटर से आपको जंपर कर देना है, तो भी ये आईसी बाईपास हो जाएगा। दोस्तों या तो आप इस कैपेसिटर से उठा के जंपर इस कैपेसिटर पे कर देंगे तब भी ये आईसी बाईपास हो जाएगा। दोस्तों अभी भी अगर आपको कुछ क्वेश्चन होता है कि ये चीज़ कैसे होगा, बाईपास कैसे होगा, तो कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूंगा कि कैसे वो आईसी बाईपास होगा। और आपको अगर डीप नॉलेज चाहिए तो दोस्तों ज़रूर हमसे जुड़े, इसमें आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। आप यकीन नहीं कर पाएंगे, आपको इतना कुछ नॉलेज आपको एक साथ मिल रहा है कि आप खुश हो जाएंगे कि आपको इतना नॉलेज होने के बाद आप रिपेयरिंग कर रहे हैं तो आपके पास हैंडसेट फॉल्ट फाइंडिंग करने का तरीका बदल जाएगा और कम से कम समय में आप उसको फॉल्ट फाइंडिंग कर पाएंगे।
अब यहाँ से देखेंगे जो वही कॉइल लगा हुआ, तो मैं बताया था कॉइल अगर ख़राब होगा तो चार्जिंग में प्रॉब्लम आएगा। देखे, देख सकते हैं ये वाला कॉइल से होते हुए दो कैपेसिटर लगा है, एक और कैपेसिटर लग करके दोस्तों इस चार्जिंग आईसी में इनपुट हो रहा है। दोस्तों अगर आपको सीधा चार्जर लगा के इस कैपेसिटर पे आप वोल्टेज चेक कर ले, अगर यहाँ पे पाँच वोल्ट आ रहा है तो इसका मतलब कि आपका चार्जिंग का पत्ता ओके है, सब बोर्ड ओके है, चार्जिंग जैक ओके है, चार्जिंग का ट्रैक ओके है। यानी कि आपको किसी भी प्रकार का ऐसा नहीं कि रिपेयरिंग करते हैं, बहुत से टेक्नीशियन को देखे हैं वो पहले चार्जिंग जैक चेंज कर लेता है, चार्जिंग पत्ता चेंज करता है। तो इस तरीके से आपको रिपेयरिंग करने की ज़रूरत नहीं है, आप सीधा चार्जर लगाइए और यहाँ पे पाँच वोल्ट चेक कर लीजिए। अगर यहाँ पाँच वोल्ट मिलता है तो यानी कि आपका तो चार्जिंग लाइन ओके है। उसके बाद आउटपुट के लिए यहाँ पे देख सकते हैं बूस्ट कॉइल पे मिलेगा आपको आउटपुट मिलेगा। आप बैटरी कनेक्टर पे आपको आउटपुट चेक करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि वहाँ पे बहुत से फ़ोन में बैटरी का वोल्टेज नहीं आता है। तो यहाँ पे देखोगे तो बूस्ट कॉइल से होते हुए, ये डायोड से होते हुए, ये दो कैपेसिटर से ये B wet V system 3.7 volt बनाएगा, जो कि light IC, graphic IC, ringer IC, two G three G P A, बाकी का एल डी ओ जो छोटे छोटे एल डी ओ होते हैं, ये सारे सेक्शन को देने का काम करता है। और यही वोल्टेज आखिर में पावर आईसी को भी जाता है, जिससे कि फ़ोन ऑन होता है। अब यहाँ पे देखिए कि वापस यहाँ से एक रिटर्न एक लाइन जा रहा है जो कि चार्जिंग आईसी में जा रहा है। मैंने आपको उसमें अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि ये रिटर्न लाइन एक चार्जिंग आईसी में जाएगा क्योंकि ये बैटरी को चार्ज करने के लिए, और यहाँ से बी वेट जो लिखा है ये वोल्टेज से आउटपुट होगा इस लाइन से, और ये लाइन जो होगा सीधा बैटरी कनेक्टर पे जाएगा जो कि बैटरी को चार्ज करने के लिए। देख सकते हैं ये वाला लाइन जो जा रहा है, देखेंगे ये वाला जो लाइन जा रहा है एक कैपेसिटर, दो और कैपेसिटर लग करके ये बैटरी कनेक्टर पे आ गया। दोस्तों ये इसका इनपुट आउटपुट चेक करने का तरीका होता है। इसमें देखेंगे तो सिर्फ ये मैंने अभी आपको चार्जिंग का ट्रिक बताया। इसमें दोस्तों काफ़ी सारे पीएमआई बेस का चार्जिंग आईसी होता है, बीक्यू सीरीज का चार्जिंग आईसी होता है, सैमसंग में जो दोस्तों होगा वो एस सीरीज से चार्जिंग आईसी होगा। तो दोस्तों आपको इस सारे मॉडल का, जैसे मान लीजिए मीडियाटेक में कैसे काम करता है, सैमसंग में कैसे काम करता है, क्वालकॉम की चार्जिंग आईसी कैसे काम करता है, बीक्यू सीरीज का चार्जिंग आईसी कैसे काम करता है, ये सब का आपको डीप नॉलेज होना चाहिए। जब आप क्लास में आएंगे मैं जितना चीज़ आपको पढ़ाया हूँ आपको मैं लाइव चेक करके दिखाऊंगा, एक एक वोल्टेज चेक करके दिखाऊंगा, किस कैपेसिटर पे कितना वोल्टेज आएगा, कौन सी लाइन पे कितना जी आर आएगा, आईसी का कौन से आईसी का इनपुट कितना होगा, आउटपुट कितना होगा। क्योंकि डीप में आपको ट्रेसिंग देखने को मिलेगा और सारे ट्रेसिंग आपको प्रैक्टिकल देखने को मिलेगा, ये सबसे बड़ी बात है।
अब यहाँ पे मैं आपको लेआउट में लेकर के चलता हूँ वापस से। अब दोस्तों जैसे मान लो कि ये कि ये आईसी है, अब मुझे ये पता करना है कि ये आईसी का इनपुट वोल्टेज कितना है, तो ये सब मैं आपको क्लासरूम में बताऊंगा। अब भी मैं आपको एक चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ बताना चाहता हूँ। जैसे कि मान लो कि आपको ये आईसी किस किस हैंडसेट से आप लगा सकते हो, किस किस हैंडसेट से इसको चेंज कर सकते हो। इसके लिए आपको क्या करना है, एनेबल पीसीडी यहाँ देख सकते हो, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आपको इस पर डबल क्लिक कर देंगे। दोस्तों यहाँ पे क्या होगा कि ये पूरा रीड करके आपको एक इन्फॉर्मेशन दे देगा कि ये कौन सी आईसी है, कितने हैंडसेट में लग करके आ रहा है, कहाँ से आप ये आईसी निकाल सकते हैं। जैसे आपके दुकान पे काफ़ी सारे स्क्रैप बोर्ड हैं, काफ़ी सारे स्क्रैप बोर्ड हैं, आप तब भी मार्केट से आईसी खरीद के लाते हैं, जबकि वो आईसी आपके पास अवेलेबल है, लेकिन आपको ऐसा लगता है कि वो हमको सिर्फ सेम बोर्ड से ही मिलेगा, तो इस वजह से आप जाते हैं मार्केट से चार्जिंग आईसी खरीद के लाते हैं या पावर आईसी खरीद के लाते हैं। दोस्तों अगर आपको नॉलेज होगा कि आपके पास जो स्क्रैप बोर्ड है उसमें भी आप वो आईसी को यूज कर सकते हैं, उससे आप ले भी सकते हैं चार्जिंग आईसी या पावर आईसी, तो वो चीज़ आपको काफ़ी बेनिफिट देखने को मिलेगा। शायद इसका इसमें डाटा नहीं होगा तो मैं इस आईसी को देखता हूँ एक बार। इसमें दोस्तों कई बार कोई अपडेट नहीं हुआ तो नहीं दिखाता है, लेकिन नहीं मैं आपको बता दूं 99% ही इसमें दिखा देता है। तभी मैं काफ़ी मॉडल का आपको मैं दिखाने वाला भी हूँ। अभी मैं इस आईसी पे क्लिक किया हूँ, इसमें देखेंगे जब इस आईसी को निकालेंगे तो इसमें डॉट इंडिकेशन कई बार भूल जाते हैं टेक्नीशियन लोग, तो इसमें आप क्लिक करके देख सकते हैं कि इसमें डॉट इंडिकेशन किधर के साइड है और किधर के कैसे आपको लगाना चाहिए। इसमें दोस्तों जैसे देखते हैं L seven double zero seven, तो ये कंपोनेंट कौन सी है, ये कंपोनेंट का काम क्या है, मदरबोर्ड में क्यों लगा है, ये सब का नॉलेज आपके पास बहुत ही डीप में होना चाहिए। दोस्तों हम एक Redmi 6 Pro खोल लेते हैं, उसके अंदर हम ज़रा देखते हैं। इसमें देखेंगे हमने यहाँ से पीसीडी एनेबल करेंगे, इसमें देखेंगे तो काफ़ी सारे मॉडल का दिखा रहा है। जैसे कि मान लो मैं यहाँ पे एक आईसी है, इस आईसी के बारे में जानना चाहता हूँ, तो इस पर डबल क्लिक करेंगे तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा वेट करूँगा और ये आईसी का पार्ट नंबर क्या है और ये आईसी ये आईसी का पार्ट नंबर क्या है, ये आईसी मार्केट में आपको किस बोर्ड में मिलेगा, कितने बोर्ड से आप निकाल सकते हैं, कितने बोर्ड में आप डाल सकते हैं, ये सब चीज़ आपको यहाँ से मिल जाएगा। जैसे कि मान लीजिए कोई अगर डायरेक्ट यहाँ से नहीं उठाता है तो आप इस कोने पे देखेंगे पीसीडी करके एक ऑप्शन दिया है, इस पे भी आप क्लिक करके यहाँ से इस पार्ट को सर्च कर सकते हैं, आपको बता देगा कि ये कितने कितने मॉडल में यूज होता है।
तो यहाँ से ये चेकिंग हो रहा है। दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे रिजल्ट आ चुका है। ये इसका आईसी का ये सोमी में है, ये आईसी का पार्ट नंबर है S K Y double seven six three eight और ये आई सी पी ए है यानी पावर एम्पलीफायर है। ये देख सकते हैं कितने सारे मोटोरोला के हैंडसेट में, नोकिया के हैंडसेट में, सोमी के हैंडसेट में ये लगा हुआ है। आप इतने हैंडसेट से ये आईसी निकाल सकते हैं और इतने हैंडसेट में ये आईसी आप लगा भी सकते हैं। ऐसी मैं मान लो दूसरा आईसी एक लेता हूँ, जैसे कि ये एक आईसी है, इस आईसी को चेक करता हूँ, देखता हूँ ये आईसी कितने हैंडसेट में लग करके आ रहा है, ये मैं चेक करता हूँ। थोड़ा सा वेट करेंगे क्योंकि ये काफ़ी सारे मॉडल में होते हैं तो थोड़ा उतना टाइम लगता है कि इसको रीड करने के लिए। दोस्तों देख सकते हैं इसमें थोड़ा टाइम लगा खुलने में क्योंकि इसमें 94 मॉडल में ये वाली आईसी यूज हुआ है। ये आईसी है, इसमें सोमी में लगा हुआ है, P M I eight nine five two लगा हुआ है। ये आईसी पावर होता है, यानी कि इसके अंदर चार्जिंग आईसी आपको मर्ज मिलेगा, चार्जिंग आईसी इसके अंदर मिलेगा। आप ये देख सकते हैं कितने सारे मॉडल में ये लगे हुए हैं। आप इतने सारे हैंडसेट से ये आईसी आप निकाल भी सकते हैं और ये आईसी उसमें लगा भी सकते हैं। दोस्तों आपके दुकान में ढेर सारे स्क्रैप होता है, उस स्क्रैप को आप यूज कर सकते हैं इस तरीके से। आपको करना सिद्ध, अगर किसी भाई को कौन सी आईसी है कैसी है उसको चेक करने में परेशानी होता है, ये कौन सी आईसी है, तो आपको सीधा क्या करना है, यहाँ पे एनेबल पीसीडी पे क्लिक करना है और आईसी पे डबल क्लिक कर देंगे उसी आईसी पे, तो ये इसके बारे में पूरा इन्फॉर्मेशन आपको दे देगा। अब दोस्तों जैसे कि मान लो हमारे पास, जैसे देख सकते हो दोस्तों, एक यहाँ पे एक कॉइल लगा हुआ है, L one double zero one नाम से एक कॉइल लगा है। अब ये कैसे हम इसको चेंज करेंगे, कि अगर इसको मुझे चेंज करना पड़े तो क्या-क्या चीज़ मुझे इसमें देखना पड़ेगा, ये भी चीज़ मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ से मैं इसका पार्ट नंबर को कॉपी करूँगा और इसकी डायग्राम में जा कर के, जो आप ये डायग्राम में देख सकते हैं, इसमें जा कर के हम इसको पेस्ट कर देंगे। देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे आप ये कॉइल को देखेंगे तो 4.7 यूएच का यानी कि माइक्रो हेनरी का कॉइल लगा हुआ है। आपको कभी भी ये कॉइल अगर चेंज करना हो तो दोस्तों आपको सेम वर्जन का कॉइल ही लगाना पड़ेगा, 4.7 यूएच। अब ये 4.7 यूएच का कॉइल हमारे पास सेम बोर्ड नहीं है तो हम कैसे इसको कहाँ कौन सा बोर्ड से हम निकालेंगे, कौन से बोर्ड से हमको चाहिए कॉइल। तो आपके पास जो भी स्क्रैप बोर्ड पड़े हुए हैं उसकी आपको इस तरीके से डायग्राम खोलना है। देखिए इसमें 4.7 UH है लिखा हुआ। अगर मैं इसको यहाँ पे ओप्पो ए थ्री एस में सर्च किया तो ये बोलता है इसमें नॉट फोन यानी कि नॉट मैच, यानी कि इसके अंदर ये नंबर का कॉइल यूज नहीं हुआ है। तो आप इस बोर्ड में डायरेक्ट मल्टीमीटर लेकर के तब भी टेक्नीशियन देख लेते हैं, सेम ये उतार करके लगा दिया, आपको एक तरीके से सेप दिखाई देता है तो आप लगा देते हो। दोस्तों ये सब चीज़ आप ना करें, आपको बिल्कुल नॉलेज के साथ रिपेयरिंग करें तभी आपको। जैसे मान लीजिए यहाँ पे देखिए 4.7 UH लगा है तो यहाँ पे भी 4.7 UH लगा है, तो ये कॉइल एक दूसरे के जगह काम कर जाएगा, लेकिन वो कॉइल काम नहीं करेगा। जैसे मान लो मेरे को 1.0 UH का कॉइल चाहिए, 1.0 UH का कॉइल चाहिए, तो इसको मैं यहाँ से सर्च करता हूँ। देखिए ये बोल रहा है कि 1.0 UH का कॉइल आपको मिल जाएगा इस वाले बोर्ड में। अगर आपको 1.0 UH का कॉइल चाहिए, सिर्फ आपको वर्जन आपको यहाँ पे पेस्ट करना है, ना कि इसका पार्ट नंबर मैच करना है या तो आपको इसका नहीं कि कॉइल लिखेंगे, ऐसा नहीं, आपको सिर्फ उसका वर्जन को सर्च करना है, वर्जन से आप निकाल करके आप लगा सकते हैं। दोस्तों इस तरीके से आप डायग्राम को ऑपरेट भी कर सकते हैं। डायग्राम की बहुत सारे कोडिंग होता है और इसके अंदर पावर आईसी के अंदर कितने सेक्शन होते हैं, कितने डिपार्टमेंट होते हैं, कैसे काम करता है, फ़ोन जब आप ऑन करते हो क्या उसका बूट सीक्वेंस होता है, कैसे पावर आईसी वोल्टेज जनरेट करता है, ये सब का आपको डीप नॉलेज चाहिए तो दोस्तों हमसे ज़रूर संपर्क कीजिए। और दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। इस तरह के अगर आपको वीडियो चाहिए तो ज़रूर आप नीचे कमेंट करें। तब तक के लिए धन्यवाद।